ओम नमः शिवाय। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। एबीपी और सी वोटर का जो कल फाइनल, फाइनल ना कहा जाए, इनका लगातार ओपिनियन पोल आता रहता है। तो तीसरा ओपिनियन पोल आया और उसमें भी ये क्लियर किया गया कि TMC is going to win और ममता, अ, तीसरी बार वहाँ पर सरकार बनाने वाली हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ, whatever the poll is saying and what is the actual fact, uh, which will be coming after result. Uh, there are some silent voters, और साइलेंट वोटर्स जो होंगे that will be the game changer. और ये जो, uh, सर्वे के रिजल्ट आ रहे हैं, इनका असलियत आप अंत समय तक भी नहीं पता कर पाएँगे। जब इसका रिजल्ट आएगा उसके बाद ही आप चेक कर पाइएगा कि who is going to, uh, make the government in, uh, West Bengal. Uh, but as far as in other state prediction उसी के अकॉर्डिंग, uh, सर्वे भी आ रहे हैं जैसा बताया गया। जैसे आसाम में BJP is going to form the, uh, government, तो उसी के अकॉर्डिंग सर्वे भी अभी आ रहा है। इसके अलावा तमिलनाडु में मैंने बोला था NDA नहीं आएगी, यूपीए आएगी, तो यूपीए की सरकार की और काफ़ी लंबे मार्जिन से, अ, बढ़त है अभी पोल में, तो वो भी, अ, सत्य होगी। एलडीएफ के लिए ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग, अ, केरला में जो रूलिंग पार्टी है वही दोबारा जीतेगी, उसी तरीके का पोल में भी रिजल्ट आ रहा है। तो और पौंडीचेरी में बीजेपी और एन, मतलब NDA की जो होगी वो वापसी होगी। अ, लेकिन जो वेस्ट बंगाल को लेकर जो PREDICTION दिया गया है इसके लिए तो मैं पूरे तरीके से श्योर हूँ। Whatever the poll is saying, I do not believe in this type of polls, but, uh, silent voters in West Bengal is very active. They will vote and they will not tell, uh, which government is going to be formed. लेकिन, uh, वहाँ पर जो अभी सर्वे किया गया है, और सर्वे देखिए बड़ी, अ, काफ़ी पैसे खर्च होते हैं सर्वे में भी, और ये काफ़ी, अ, प्रोफेशनल लोग होते हैं जो कि सर्वे करते हैं, तो उनके सर्वे को मैं गलत सिद्ध नहीं करने की कोशिश कर रहा हूँ। उनका सर्वे अपने जगह पे सही हो सकता है, लेकिन आप भी जानते हैं कई बार सर्वे जो होते हैं वो अंत मौके पे बदल जाते हैं। जैसे बिहार के चुनाव की बात किया जाए, सभी लोगों ने आरजेडी को भी बोला था, इवन मैंने भी कैलकुलेशन जो किया था वो आरजेडी के लिए ही किया था कि उनकी सरकार बनेगी और नीतीश जी को झटका लगेगा वहाँ पर, लेकिन हुआ कुछ उल्टा वहाँ पर। हालांकि जो सीटों का अंतर था वो बहुत कम था, चार पांच सीटों का जो अंतर था उसमें किसी की भी सरकार बन सकती थी। लेकिन यहाँ पर जो एबीपी और सी वोटर के जो सर्वे आए हुए हैं उसके अकॉर्डिंग ममता सरकार is going to be form. लेकिन मेरे PREDICTION के अकॉर्डिंग ममता सरकार जो है she is going back, वो आ नहीं रही है दोबारा। और यहाँ पर जो सर्वे होगा ये चेंज निश्चित रूप से होगा। 38-39% का जो वोट शेयर की बात किया वो तो निकल के सामने आ रहा है। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर और सब्सक्राइबर है, सो I mention that कि बीजेपी का जो वोट परसेंटेज होगा that will be around 38-39%। तो 38-39% का वोट शेयर तो आ रहा है कैलकुलेट करने पर, जबकि जो टीएमसी का था वो वोट शेयर कम होगा। जैसा मैं देख रहा हूँ 44%, 43% का जो वोट शेयर की बात हो रही है वो शेयर कम होगा। और पहले जो वोट शेयर होता था बीजेपी जैसे काफ़ी कम सीट पिछले 2016 के जो 2016-18 का जो चुनाव हुआ था उसमें बीजेपी को काफ़ी कम सीट मिली थी, लेकिन उसके रिस्पेक्ट में बहुत तेज से लगातार ग्राफ बीजेपी का बढ़ रहा है और मैं श्योर हूँ कि बीजेपी ही वहां पर आएगी, कांटों की टक्कर होगी। मैंने आपको पहले भी बताया था, I am not too much optimistic कि बहुत ज़्यादा मैं बोल दूं कि 200 सीटें आएंगी, 180 सीटें आ जाएंगी, ये कहना बहुत रिस्की है। लेकिन 140 सीटें बीजेपी को मिल जाए और 160 के आसपास तक बीजेपी चली जाए, ऐसा मैं चेक कर पा रहा हूँ। 140 160 का आंकड़ा मैं अभी भी लगातार दे रहा हूँ। और जो साइलेंट वोटर हैं, जो जो टर्निंग पॉइंट बनेंगे in Bengal, West Bengal elections, do not do not go on the people what they are saying in the live debate. जो टीवी चैनल्स पे लाइव डिबेट होते हैं उस पर जिस तरीके का भीड़ हो रहा है, गैदरिंग हो रही है, इन सभी चीज़ों को आप अलग रखिए। Silent voters are those voters which make a poll which uh, do give the uh, vote in the favorable uh, government जिनको वो चाहते हैं। और साइलेंट वोटर की संख्या जो है अगर कहा जाए पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा रहने वाली है। जो चिल्ला कर वोट देते हैं उनकी शायद ये सर्वे में रिपोर्ट आई है, लेकिन जो शांत रहकर बिना कुछ बोले जो वोट देते हैं वो निश्चित रूप से NDA की सरकार को ही वो वोट देंगे और that will be the game changer. मैं आज ही बोल दे रहा हूँ और ये चीज़ सत्य होगी। दो मई को जब चुनाव के रिजल्ट आएँगे तो हम ज़रूर इस चीज़ को टैली करेंगे। और मैं जो PREDICTION देख पा रहा हूँ, तीन राज्यों में, पाँच में तीन राज्यों में निश्चित रूप से सरकार भारतीय जनता पार्टी और उनके सहयोगी दलों का जो अलायंस है वो वही सरकार बनाने वाली है। तो ये था opinion poll versus silent voter का जो मैंने कैलकुलेट किया है उसके according. So do not go on survey. आप अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर लिखिए और विशेष रूप से बंगाल के जो भी लोग हैं वो अपनी प्रतिक्रियाएँ ज़रूर लिखिए। देखिए, मैं एक ऑनेस्ट एस्ट्रोलॉजर हूँ, मैं ऐसा नहीं हूँ कि मैं एग्जैक्टली ये चाह रहा हूँ कि ममता सरकार वहाँ से हट जाए या बीजेपी की सरकार वहाँ पे आ जाए। मैं ये मानता हूँ कि जो मैंने कैलकुलेशन किया है उस कैलकुलेशन के हिसाब से ये सरकार जो बन रही है वो NDA की जो है सरकार बनेगी। और NDA की सरकार, ऐसा नहीं है कि मैं केवल हर जगह NDA की सरकार के लिए बात कर रहा हूँ। मैंने आसाम में बोला है, पश्चिम बंगाल में बोला है और पौंडीचेरी में बोला है। इसके अलावा मैंने तमिलनाडु में जहाँ पर यूपीए की सरकार है वहाँ पर यूपीए की बात कर रहा हूँ और केरला में तो एग्जिस्टिंग पार्टी ही वहाँ पर चुनाव जीतेगी। तो दो मई को रिजल्ट आने दीजिए और चेक करते हैं। लेकिन सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट जो होगा that will be the silent voter. Again I am repeating, silent voter will change the game, that is, और इसका सर्वे भी कोई कुछ पता नहीं कर सकता है। So let's wait till the elections happens and wait till the result is going to be declared. So whatever the result will be, I will be coming on YouTube and I will analyze uh, what prediction went true and what was wrong. So uh, जाते जाते एक बार पुनः बता दूं कि uh, कोलकाता में मैं 18 को अवेलेबल हूं और साथ में इक्कीस को मैं दिल्ली में कनाट प्लेस में अवेलेबल हूँ। बाईस को गाज़ियाबाद में अपने ऑफिस से classic residency apartment Rajnagar extension में अवेलेबल रहूँगा। तेईस को लखनऊ रेडिसन में अवेलेबल रहूँगा और पच्चीस को पुनः गोरखपुर ऑफिस से मैं आपके पर्सनल कंसल्टेशन के लिए अवेलेबल रहूँगा। So those who want to make a booking for the consultation, they can go to our website W W W dot Kundli expert dot com and make a booking there, और you can make a WhatsApp request on nine eight one eight three one eight three zero three. तो अभी के लिए इतना ही। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा, ओम नमः शिवाय। आप अपनी प्रतिक्रियाएं ज़रूर ऑनेस्टली वहां पर लिखिएगा, किसकी सरकार बननी चाहिए और किसकी सरकार बन रही है, क्या आप इस सर्वे से संतुष्ट हैं, वो भी आप ज़रूर यहाँ पे लिखिएगा। अभी के लिए इतना ही।